इस एपिसोड में आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ तिल की दो मज़ेदार सी रेसिपी। एक है तिल पापड़ी और एक तिल पापड़ी ट्विस्ट। तो शुरू करते हैं। नमस्कार, GharKaZaikaWithKhushbu में आपका स्वागत है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम यहाँ पर तिल को लो फ्लेम पर धीरे धीरे रोस्टेड होने तक भून लेंगे। और मैंने यहाँ पर 100 ग्राम तिल लिया है, तो इसे धीमी आंच पर धीरे धीरे रोस्ट होने देते हैं। और इसे रोस्ट हमें तब तक करना है जब तक ये इससे खुशबू ना आने लगे। तो देखिए धीरे धीरे इसमें कलर चेंज हो रहा है और इससे खुशबू भी आने लगी। तो हम यहाँ पर गैस को ऑफ कर देंगे और इसे हम एक प्लेट पर निकाल लेंगे ताकि ये ओवर कुक ना हो। तो चलिए इसे हम एक प्लेट पर निकाल लेते हैं। फिर हम यहाँ पर 75 ग्राम गुड़ लेंगे और इसे दो चम्मच पानी के साथ मेल्ट करेंगे। तो ये हुआ पहला चम्मच और ये हुआ दूसरा चम्मच। इसे हम भी धीमी आंच पर धीरे-धीरे पानी के साथ मेल्ट होने देंगे। देखिए ये धीरे-धीरे मेल्ट हो चुका है। आप चाहो तो आप यहाँ पर घी का इस्तेमाल भी कर सकते हैं थोड़ा साइन लाने के लिए। मैं यहाँ पर घी का यूज नहीं करूँगी क्योंकि ये ऑलरेडी बहुत अच्छा गुड़ है। देखिए इसमें साइन भी आ रहा है। अब हम इसे चेक करेंगे। तो चेक करने के लिए हम एक कटोरी वाले पानी में इसे डिप करेंगे और इसे हम तोड़ के देखेंगे। अगर ये हार्ड जैसा शेप आ जाए तो समझिए हमारा गुड़ पक चुका है। और अगर आपने अभी तक इसकी रेसिपी नहीं देखी है तो एंड स्क्रीन पर जाकर क्लिक कीजिएगा। तो ऑलरेडी हमारी गुड़ कुक हो चुकी है। अब हम इसमें ऐड कर देंगे तिल को, जो कि हमने रोस्ट करके रखा हुआ था। तो हम इसमें तिल ऐड कर देंगे धीरे-धीरे और इसे मिलाते चले जाएंगे। और हम इसमें ऐड कर देंगे थोड़ी सी सौंफ, क्योंकि ठंडी के मौसम में सौंफ खाना बहुत ही फ़ायदेमंद होता है। तो हम इसमें थोड़ी सी सौंफ ऐड कर दिए हैं स्वाद लाने के लिए भी और सेहत के लिए भी। और इसे हम मिक्स करते जाएंगे। और आँच को आप हमेशा धीमी ही रखिएगा ताकि गुड़ जले ना और तिल भी ना। फिर हम यहाँ पर एक छोटी-छोटी लोई ले लेंगे तिल पापड़ी बनाने के लिए। तो हम यहाँ पर एक छोटी लोई ले लेते हैं पापड़ का शेप देने के लिए। आप चाहो तो आप इसे पूरा भी एक साथ भी डिप कर सकते हो और इसे किसी शार्पनर से कट भी कर सकते हो। तो हम यहाँ पर छोटी-छोटी ही लोई बनाएंगे। तो बेलन की हेल्प से इसे हम पतला बेल लेंगे और बेलन में आप ऑयल लगा लीजिएगा ताकि ये चिपके ना। तो देखिए ये धीरे-धीरे शेप अपना ले रहा है।
और ये जैसे जैसे ठंडा होगा वैसे वैसे ये हार्ड होता चला जाएगा। आप जितना पतला बनाना चाहते हैं आप उतना पतला इसे बना सकते हैं। तो देखिए ये बन चुका है। अब हम इसी तरह से ट्विस्ट वाले बना लेते हैं। तो यहाँ पर हम इसे नाइफ़ की हेल्प से इसे कट कर लेंगे और इसे मोड़ देंगे। देखिए ट्विस्ट के रूप में तैयार हो चुका और ये भी जैसे जैसे ठंडा होगा वैसे वैसे ये टाइट होता चला जाएगा। तो इसी तरह से हम बाकी को भी बना लिए हैं। तो आई होप आपको वीडियो अच्छी लगी हो। अगर अच्छी लगी है तो एक लाइक तो बनता है और इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए फैमिली में, फ्रेंड्स में और रिलेटिव में। और मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके ही जाइएगा।
तो फिर मिलते हैं एक कम बजट में बनने वाली रेसिपी के साथ। जब तक खुश रहिए, खुशियाँ बांटते रहिए, आसपास सफाई बनाए रखिए। Thank you, take care and नमस्कार।